अस्सलाम वालेकुम टू ऑल स्टूडेंट्स। आज के वीडियो लेक्चर में हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है Osmoregulation_in_Fish। उसमें हम फ्रेश वाटर जो मछलियाँ हैं उनके अंदर और मैरीन वाटर में रहने वाली जो मछलियाँ हैं उनके अंदर वाटर का जो बैलेंस है और साल्ट का जो बैलेंस है वो कैसे मेंटेन किया जाता है उसको सीखने की कोशिश करेंगे। लेकिन इस टॉपिक को समझने से पहले आपको चंद बुनियादी टर्म्स का जो है वो पता होना चाहिए। नंबर वन, पहली जो टर्म है वो है हाइपोटोनिक। हाइपो का मतलब होता है लेस, टॉनिक कहते हैं सल्यूट को। ऐसा सलूशन जिसके अंदर नमकियात की मिकदार, सल्यूट्स की मिकदार कम हो, उसे हाइपोटोनिक सलूशन कहते हैं। मिसाल के तौर पर ये एक मेरे पास बीकर है, उसके अंदर मैंने पानी लिया हुआ है हंड्रेड एम एल और उसमें मैंने सिर्फ पाँच ग्राम साल्ट ऐड किया हुआ है, क्योंकि इसमें साल्ट की मिकदार कम है लिहाजा इसे हाइपोटोनिक सलूशन कहेंगे। अगर ऐसे सलूशन में किसी एनिमल सेल को रखा जाए तो पानी जो है वो सेल के अंदर जाएगा और सेल बर्स्ट हो जाएगा, जिसके नतीजे में सेल को डैमेज हो सकता है। दूसरी किस्म का जो सलूशन है उसे हम कहते हैं हाइपरटोनिक। हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा, टॉनिक कहते हैं सल्यूट को। यहाँ पर मैंने एक बीकर के अंदर हंड्रेड एम एल वाटर लेकर उसमें मैंने ट्वेंटी मिलीग्राम या ट्वेंटी ग्राम मैंने साल्ट ऐड किया हुआ है। वो जो ज़्यादा मिकदार की साल्ट है वो इस वाटर को, इस सलूशन को हाइपरटोनिक बना देती है। अगर हम इसके अंदर एक लिविंग सेल रखेंगे तो पानी सेल की बॉडी से श्रिंक होकर बाहर निकल आएगा, यानी एक्स ऑस्मोसिस होगी, उसके नतीजे में भी सेल को डैमेज हो सकता है। तीसरी किस्म का जो सलूशन होता है उसे हम कहते हैं आइसोटोनिक, जिसमें पानी और साल्ट की मिकदार एक मखसूस रेशो में मौजूद होती है जितनी के लिविंग सेल्स के अंदर होती है। यहाँ पर मैं अगर कोई लिविंग सेल रखूँगा तो सेल के अंदर ना पानी दाखिल होगा ना पानी निकलेगा, लिहाजा ये जो आइसोटोनिक एनवायरनमेंट होती है इसके अंदर सेल को डैमेज नहीं होना पड़ता। लेकिन हमारे इर्द गिर्द के एनवायरनमेंट में, इकोसिस्टम में, क्योंकि हम मछलियों का जिक्र कर रहे हैं तो दो तरह के वाटर पाए जाते हैं। एक फ्रेश वाटर बॉडीज़ हैं जिसमें रिवर, लेक्स, कैनाल्स इस तरह के पानी आ जाते हैं जिन्हें फ्रेश वाटर कहा जाता है, और एक मैरीन वाटर आ जाता है जो कि साल्टी होता है, हाइपरटोनिक होता है। तो इन दोनों के अंदर हम देखेंगे कि मछलियाँ किस तरीके से अपने आप को सर्वाइव करती हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं फ्रेश वाटर में।
जैसा कि फ्रेश वाटर मैंने बताया है, रिवर्स हैं, कैनाल्स हैं, लेक्स हैं, पॉन्ड्स हैं, इनके अंदर जो मछलियाँ पाई जाती हैं उन्हें फ्रेश वाटर फ़िश कहते हैं और इन्हें हम फ्रेश वाटर टेलीऑस्ट फ़िश कहते हैं। ऐसी मछलियाँ जो हैं उनका जो एनवायरनमेंट होता है, पानी होता है, वो हाइपोटोनिक होता है, यानी उसमें सल्यूट की मिकदार कम होती है। टेक्निकली हम उसे बोलते हैं स्टीनोहेलाइन। स्टीनो का मतलब होता है नैरो, हेलाइन कहते हैं साल्ट को। तो ऐसी तमाम मछलियाँ जो फ्रेश वाटर में पाई जाती हैं उसकी मैंने एक एग्जांपल जो है वो यहाँ पर आपके सामने मैंने ले ली है। अब क्योंकि ये मछलियाँ फ्रेश वाटर में रह रही हैं, इनकी बॉडी का एटमॉस्फेयर और है, बाहर पानी का जो एनवायरनमेंट है वो और है। पानी जो है बाहर एटमॉस्फेयर में वो हाइपोटोनिक है, यानी उसमें सल्यूट कम है और पानी ज़्यादा है, लिहाजा पानी इनकी बॉडी के अंदर दाखिल होगा तमाम साइडों से। लिहाजा इनकी बॉडी के अंदर जब पानी बहुत ज़्यादा जाएगा तो इसकी बॉडी के जो सेल हैं वो बहुत ज़्यादा वाटर की वजह से फट सकते हैं, बर्स्ट हो सकते हैं और ये मछली मर जाएगी। लिहाजा इस मछली को कुछ अडॉप्टेशंस करनी पड़ती हैं, इख्तियार करनी पड़ती हैं ताकि ये उस एनवायरनमेंट में ज़िंदा रह सके। तो सबसे पहले ये मछली पानी नहीं पीती क्योंकि ऑलरेडी इसकी बॉडी में पानी बहुत सारा दाखिल हो रहा होता है। सिर्फ ये फूड खाती है जिसमें एल्जी है या इस तरह की बाकी फूड्स हैं, इंसेक्ट्स वगैरह हैं, उनके साथ अगर कोई पानी इनके डाइजेस्टिव सिस्टम में चला जाए तो चला जाए, वरना ये आमतौर पर पानी नहीं पीती क्योंकि ऑलरेडी इनकी बॉडी फ्लडेड होती है वाटर के साथ। अब उसके बाद फिर ये क्या करती हैं, ये अपने गिल्स की मदद से, क्योंकि यहाँ पे गिल्स होते हैं, बॉडी के अंदर ब्लड में जो मौजूद वाटर है उसको गिल्स की मदद से निकाल देती हैं डिफ्यूजन के ज़रिए, ताकि पानी निकल जाए। लेकिन गिल्स की मदद से ये साल्ट को एब्जॉर्ब करती हैं गिल्स के अंदर से, ताकि साल्ट को बॉडी में रिटेन किया जा सके, ताकि बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन ना हो जाए, बहुत ज़्यादा साल्ट रिमूव ना हो जाए। इसी तरह से इनकी अगर हम किडनी की बात करें तो किडनी जो हैं वो भी क्या करते हैं, वो साल्ट को रिटेन रखते हैं, वहाँ से साल्ट को रीअब्जॉर्ब कर लेते हैं और पानी को बाहर जाने देते हैं। तो अगर हम इनके किडनी को देखें तो इनके जो किडनीज़ हैं उनका जो बोमन कैप्सूल है उसके अंदर ग्लोमेरुलस मौजूद होता है और इनकी शॉर्ट और छोटी नेफ्रॉन ट्यूब्यूल होती है। ग्लोमेरुलस में जब ब्लड आता है तो ब्लड में से मैक्सिमम वाटर जो है उसको रिमूव कर दिया जाता है और ट्यूब्यूल छोटी रखने का मतलब है ताकि पानी कम से कम रीअब्जॉर्ब हो। तो लिहाजा इनका जो यूरिन होता है वो हाइपो ऑस्मोटिक होता है, जिसमें साल्ट बहुत कम होते हैं लेकिन पानी बहुत ज़्यादा होता है, यानी डाइल्यूट यूरिन होता है और बहुत ज़्यादा मिकदार में लार्ज क्वांटिटी में होता है। तो बेसिकली इन मछलियों ने क्या करना होता है, अपनी बॉडी में से पानी को रिमूव करना होता है और साल्ट को रिटेन करना होता है, जिसके मुख्तलिफ मैकेनिज़्म ये अडॉप्ट करके अपने आप को उस माहौल में फिर ये सर्वाइव करती हैं। अगर ये मछलियाँ ऐसा ना करें तो इनकी डेथ हो सकती है, क्योंकि बहुत सारी मिकदार में डाइल्यूट यूरिन यूरिन पैदा होता है, तो लिहाजा बहुत सारे साल्ट ज़ाया भी हो जाते हैं। तो लिहाजा ये एक्टिव ट्रांसपोर्ट के ज़रिए अपने गिल्स के ज़रिए साल्ट को एब्जॉर्ब भी करती हैं। कुछ साल्ट उनको फूड से मिल जाते हैं, कुछ रीअब्जॉर्प्शन से मिल जाते हैं, कुछ किडनीज रिटेन करते हैं, कुछ गिल्स रिटेन करते हैं, ताकि बॉडी में साल्ट की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो एक मुनासिब लेवल तक मौजूद रहे। अब इसको समराइज़ कर लेते हैं ताकि आपको आसानी हो जाए। सबसे पहले ये जो मछलियाँ होती हैं फ्रेश वाटर, ये हाइपोटोनिक मीडियम में रहती हैं। हाइपोटोनिक मीडियम जिसमें साल्ट कम और वाटर की कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होती है as compare to their body. इन मछलियों की जो बॉडी है वो हाइपर ऑस्मोटिक होती है, यानी उनके अंदर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सल्यूट यानी साल्ट की मिकदार ज़्यादा होती है as compare to their environment. उसके बाद ये जो यूरिन पैदा करती हैं वो हाइपोटोनिक होता है, इन लार्ज क्वांटिटी होता है, डाइल्यूट होता है, जिसमें पानी की मिकदार ज़्यादा और साल्ट की मिकदार कम होती है। इनके जो नेफ्रॉन्स होते हैं वो ग्लोमेरुलर वाले होते हैं, जिनमें ग्लोमेरुलस जा सकता है, जिसमें ब्लड सप्लाई के ज़रिए मैक्सिमम वाटर को किडनीज़ के ज़रिए रिमूव किया जाएगा। ये मछलियाँ डज not drink water, पानी नहीं पीती क्योंकि ऑलरेडी इनकी बॉडी फ्लडेड होती है। इसके अलावा इनकी पानी इनकी बॉडी में मुसलसल एंडो ऑस्मोसिस के ज़रिए दाखिल होता रहता है, क्योंकि ये हाइपोटोनिक एनवायरनमेंट में रहती हैं। ये साल्ट को अपनी बॉडी में रिटेन रखती हैं या बॉडी से बाहर से रीअब्जॉर्ब करती हैं, एब्जॉर्ब करती हैं और ये वाटर को रिमूव करती हैं। तो ये अडॉप्टेशन इख्तियार करके ये फ्रेश वाटर में आसानी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार सकती। अब हम आते हैं मैरीन फ़िशेज़ की तरफ। मैरीन फ़िशेज़ जो हैं ये भी टेलियोस्ट ही हैं। इनको हम कहते हैं यूरी हाइलिन। यूरी का मतलब होता है वाइड, हेलाइन कहते हैं साल्ट को, यानी जिसमें बहुत ज़्यादा साल्ट मौजूद हो। मैरीन फ़िशेज़ जो हैं हाइपरटोनिक एनवायरनमेंट में रहती हैं, क्योंकि पानी जो है बहुत साल्टी होता है, उसके अंदर नमकियात की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है as compare to their body.
इन मछलियों के अंदर से पानी एक्स ऑस्मोसिस के ज़रिए बाहर निकल आता है और ये श्रिंक होकर मर सकती हैं। अगर ये अपने अंदर अडॉप्टेशन नहीं लेंगी, इख्तियार नहीं करेंगी तो इनकी डेथ यकीनी है। लिहाजा इन मछलियों ने समंदर के पानी में अंदर ज़िंदा रहने के लिए कुछ अडॉप्टेशन इख्तियार की हैं। वो क्या है देखते हैं। सबसे पहले ये फूड तो खाती हैं, उसके साथ भी पानी मिल जाता है एलजी वगैरह से, और ये सी वाटर को भी ड्रिंक करती हैं लार्ज मिकदार में। लेकिन सी वाटर पीने से क्या होगा, इनकी बॉडी में साल्ट की मिकदार पहले ही है तो और ज़्यादा हो जाती है। इनको सिर्फ पानी की ज़रूरत है, साल्ट की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा ये मछलियाँ क्या करेंगी, वाटर को रिटेन रखेंगी बॉडी में, जबकि साल्ट जो हैं उनको निकालेंगी। उसके लिए सोडियम और क्लोराइड आयन जो हैं उनको गिल्स की मदद से रिमूव किया जाएगा। इसके अलावा इनके डाइजेस्टिव सिस्टम में वाटर जो है उसको रिटेन किया जाएगा और साल्ट को रिमूव किया जाएगा। उसमें कुछ मछलियाँ जो हैं उनके अंदर रेक्टल ग्लैंड्स होते हैं जो साल्ट को रिमूव करने के काम आते हैं। इसी तरीके से जो इनके किडनी है वो मैग्नीशियम आयन और सल्फेट आयन को बॉडी से रिमूव करते हैं ताकि जिस्म में साल्ट की मिकदार जो है वो मेंटेन रहे। इसके अलावा इनके अंदर जो यूरिन प्रोडक्शन है वो बहुत कम होती है और वो कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन होता है जिसमें नमकियात ज़्यादा होते हैं और पानी की मिकदार बहुत कम होती है। या ये मछलियाँ आइसो ऑस्मोटिक यूरिन पैदा करती हैं या ये हाइपर ऑस्मोटिक यूरिन पैदा करती हैं जिसमें साल्ट बहुत ज़्यादा होता है और ये स्मॉल वॉल्यूम में होता है, बहुत थोड़ा यूरिन होता है और उसके अंदर आयंस होते हैं, मैग्नीशियम, सल्फेट, कैल्शियम और फास्फेट के आयंस बहुत ज़्यादा होते हैं ताकि बॉडी से ये साल्ट रिमूव किया जा सके, क्योंकि बहुत ज़्यादा साल्ट की कंसंट्रेशन भी इनके लिए नुकसानदेह है। अगर अब हम इनके किडनीज़ को देखें तो इनके किडनीज़ में बोमन कैप्सूल और ग्लोमेरुलस नहीं होता, सिर्फ इनकी डक्ट होती है, नेफ्रॉन डक्ट होती है जो कि काफ़ी लंबी होती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वाटर को रीअब्जॉर्ब किया जा सके और साल्ट को रिमूव किया जा सके। लिहाजा इनके जो नेफ्रॉन्स होते हैं वो एक ग्लोमेरुलर होते हैं, यानी जिनमें ग्लोमेरुलस नहीं होता। अब ये मछलियाँ जो हैं इनकी हम देखते हैं अडॉप्टेशन में अगर हम देखें तो समराइज़ कर लेते हैं सारी चीज़ों को। नंबर वन, ये मछलियाँ हाइपरटोनिक मीडियम में रहती हैं जिसमें साल्ट की कंसंट्रेशन बेहद ज़्यादा होती है। इनकी बॉडी जो है वो हाइपो ऑस्मोटिक होती है, यानी जिनमें साल्ट की concentration as compare to their environment जो है वो लेस होती है, कम होती है। लिहाजा पानी क्या करेगा, इनकी बॉडी से निकलेगा। तो हाइपरटोनिक यूरिन पैदा करती हैं, स्कैंटी मिकदार में, बहुत थोड़ी मिकदार में इनका यूरिन प्रोड्यूस होता है जिसमें बहुत सारे साल्ट पाए जाते हैं। इसके अलावा इनके जो किडनीज हैं वो एक ग्लोमेरुलर होते हैं, नेफ्रॉन्स इनके एक ग्लोमेरुलर होते हैं ताकि वाटर को मैक्सिमम जो है वो एब्जॉर्ब किया जा सके और साल्ट को रिमूव किया जा सके। ये ड्रिंक वाटर बहुत ज़्यादा करती हैं सी साल्ट को। इसके अलावा ये इनके अंदर पानी जो है उसकी एक्स ऑस्मोसिस होती है, पानी जो है उसको जो है वो रिमूव नहीं किया जाता, पानी को बॉडी के अंदर रिमेन रखा जाता है और इनकी बॉडी से साल्ट जो है उन्हें रिमूव किया जाता है। इसके अलावा ये रिमूव करती हैं साल्ट को और ये रिटेन करती हैं वाटर को। तो ये तमाम मैकेनिज़्म जब ये मछलियाँ अडॉप्ट करती हैं तो फिर क्या होगा, इनकी बॉडी में इन अडॉप्टेशन की वजह से इनकी सर्वाइवल आसान हो जाएगी। कुछ समुद्री मछलियाँ जैसे कार्टिलेजिनस फ़िश हैं, जैसे कि शार्क्स हैं, इसके अलावा रेज़ हैं, उनकी बॉडी वैसे ही आइसोटोनिक होती है, वो Osmoregulation नहीं करती, उनको हम ऑस्मो कन्फॉर्मर्स में लेकर आ जाते हैं। कुछ मछलियाँ ऐसी होती हैं जो अपनी बॉडी के अंदर साल्ट ये अडॉप्टेशन इख्तियार नहीं करती हैं कुछ ग्रुप की, वो क्या करती हैं, अपनी बॉडी के अंदर यूरिया की मिकदार बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर लेती हैं ताकि उनकी बॉडी का इंटरनल एनवायरनमेंट बैरूनी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के इक्वल हो जाए, आइसो हो जाए, लिहाजा उनको भी ज़रूरत नहीं पड़ती Osmoregulation करने की। लेकिन यूरिया क्योंकि बहुत ज़्यादा डैमेजिंग होता है, एंजाइम को डीनेचर कर सकता है, लिहाजा उनके लिए फिर एक और सब्सटेंस वो अपनी बॉडी में रखते हैं जिन्हें हम T M O trimethyl amine oxide कहते हैं, जो एंजाइम को यूरिया के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, बैड इफ़ेक्ट्स हैं, उनसे बचाता है। बाकी इसके अलावा भी बहुत सारे ग्रुप्स हैं मछलियों के, तो थोड़ी थोड़ी वेरिएशन के साथ उनके अंदर ये अडॉप्टेशन जो हैं वो पाई जाती हैं, जिनकी मदद से वो अपने एनवायरनमेंट के अंदर जो है वो सर्वाइव कर सकते हैं। That's all for today. Next lecture तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।